नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 28 जनवरी 2023 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शनिवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, शिशिर ऋतु है, माघ महीना है, शुक्ल पक्ष की सातवीं तिथि है, नक्षत्र अश्विनी है, योग साध्य है। दिन का जो करण है वो वनी है और जो रात का करण है वह विष्टि है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह सात बजकर नौ मिनट से लेकर आठ बजकर इकतीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर सोलह मिनट से लेकर एक बजकर चार मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर चौवन मिनट से लेकर ग्यारह बजकर सत्रह मिनट तक और यमगंड काल दोपहर दो बजकर दो मिनट से लेकर तीन बजकर पच्चीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उस प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा राहु के साथ युति योग करने जा रहा है, बुध के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है, रवि के साथ केंद्र योग करने जा रहा है, उसी प्रकार शुक्र के साथ लाभ योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके लाभ भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन आप किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आपकी हार्मनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार जहाँ पर आप काम करते हो वहाँ पर किससे जो आप वहाँ पर के जो वरिष्ठ होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन भावना में बहकर किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। स्ट्रेसफुल डे आज आपका हो सकता है। छोटी मोटी बातों को लेकर आपका स्ट्रेस है वो ज़्यादा देखा जा सकता है। खास करके किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। आपके जो भाई बहन रहेंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। उसी प्रकार आज के दिन आपको अनपेक्षित लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आज का जो दिन है उसमें आपके घर के जो लोग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके भाग्य भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। पैसे के मामला में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर लेते हो तो उसमें आपके जो अंदाज है वो चूकने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी जो बातें हैं वो जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से देखी जाएगी। पैसे के मामलात में, ट्रांजैक्शन के मामले में खर्चे हो या इन्वेस्टमेंट आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। सप्तम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। अष्टम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर टकराव हो सकती है। हालांकि मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से ये बातें होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है, तो, तो स्वयं पर थोड़ा सा संयम रखना आवश्यक होगा। उस पर अगर आपके अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। हालांकि आज के दिन आपको अनपेक्षित लाभ वगैरह मिलने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। पंचम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और सप्तम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आज आपके लिए। किसी भी प्रकार के अपॉर्चुनिटी अगर आपके सामने आ जाती है तो उसके बारे में थोड़ा सा इन डेप्थ सोचिए, क्योंकि जो अपॉर्चुनिटी आपको लग रही है वो आगे जाके आपके लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकती है, तो ध्यान रखिए। उसी प्रकार आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बन रही है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी।
इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। पंचम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और षष्ठ भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। किसी भी प्रकार के लक्षण अगर स्वास्थ्य के बारे में दिखाई देते हैं तुरंत उस पर आपको ट्रीटमेंट करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन आज के दिन महत्वपूर्ण निर्णय या फिर आउट ऑफ the way जाके काम, रिस्क लेके काम बिल्कुल भी नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। चतुर्थ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके पंचम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन हो सकती है और वो थोड़ी बढ़ भी सकती है, ध्यान में रखिए। उसी प्रकार घर के जो पुरुष वर्ग होंगे उनके साथ भी इसी प्रकार की जो बातें हैं वो हो सकती है। आज का जो दिन है उसमें आपका घूमना फिरना थोड़ा ज़्यादा हो सकता है, ध्यान रखिए। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ आज आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो मिला जुला दिन आप आज के लिए आपका आपका आज का होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और वो तकरार काफ़ी बढ़ भी सकती है, ध्यान में रखिए। उसी प्रकार स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। आज का जो दिन है आपको अनपेक्षित लाभ वगैरह मिलने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बन रही है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। द्वितीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और तृतीय भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में शिप में हो तो आज के दिन मिसअंडरस्टैंडिंग वगैरह होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बन रही है, तो थोड़ा सा आपको चौकन्ना रहना होगा। उसी प्रकार अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय या फिर खर्चे पैसे के मामला में बिल्कुल भी नहीं करना। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। स्वास्थ्य के बारे में किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस अगर आपको दिखाई देते हैं तो तुरंत का उसके ऊपर काम करना, इलाज करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। व्यय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आप एक राशि में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। द्वितीय भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। घर के जो लोग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और यह तकरार काफ़ी बढ़ भी सकती है। आपके घर के जो महिला वर्ग होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। आज के दिन आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें भी हो सकती है। उसी प्रकार आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ आप जो आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड भी कुछ अच्छी बातें हो सकती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। व्यय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड हो आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार अगर आपको कहीं बाहर घूमना फिरना है या फिर ट्रैवलिंग करनी है, स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ आज आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अनपेक्षित लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। घर के जो लोग हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। सिर्फ महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना।
इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित राहु के साथ यह चंद्रमा द्वितीय योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। लाभ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। व्यय भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय, ट्रांजैक्शन, पैसे के मामले में, चाहे वो इन्वेस्टमेंट हो या खर्चे, बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर मिसअंडरस्टैंडिंग वगैरह हो सकती है, ध्यान में रखिए। उसी प्रकार अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। स्वास्थ्य के बारे में थोड़ी सा थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। उसी प्रकार आज के दिन आपको अनपेक्षित लाभ या उसके संदर्भ में कुछ अच्छी बातें आज आपके साथ हो सकती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो मिला जुला दिन आज आपके लिए हो सकता है। तो दोस्तों, ये था दिनांक 28 जनवरी 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।